Good morning class 5th. तो बच्चों सब्जेक्ट है आपका SST. So please open your SST book. और इसमें हम जो पढ़ रहे थे वो है हमारा lesson number 8, the frigid zone. तो आज मैं फ्रिजिड जोन में आपको करवाने जा रही हूँ C part, answer the following question. और बहुत ही छोटे-छोटे आंसर्स हैं, आपने इनको लिखना है अपनी कॉपी में। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन है what is the frigid zone. जैसा कि हमें नाम से ही लगता है फ्रिजिड, जो फ्रीज रहता है, जो फ्रोजन रहता है, ठंडा रहता है, वही फ्रिजिड जोन है। Name the area fall in frozen continent. Frozen continent में जो भी एरियाज आते हैं उनके नाम लिखने हैं। What do you mean by ice cap? Ice cap से आप क्या समझते हैं? फोर्थ है name the animals that are found in Greenland. Greenland में पाए जाने वाले एनिमल्स के नाम लिखने हैं और इसमें मैं आपको सिर्फ 4 ही क्वेश्चन करवा रही हूँ, ठीक है। तो देख लीजिए आप इसे कॉपी में। क्लास 5th है, सब्जेक्ट SST है, डेट 19 दिसंबर है, lesson name the frigid zone. C part हम कर रहे हैं। फर्स्ट क्वेश्चन मैंने आपको करवाया what is the frigid zone. Frigid zone से आप क्या समझते हैं या किसे कहते हैं? तो देखिए, the poles which are permanently covered by ice and are frozen throughout the year. तो फ्रिजिड जोन वो होते हैं, वो पोल्स फ्रिजिड जोन है जो परमानेंटली आइस से कवर रहते हैं, ढके हुए रहते हैं और पूरे साल मतलब फ्रोजन रहते हैं थ्रू आउट द ईयर, मतलब साल भर, पूरा जो साल होता है उसमें वो क्या रहते हैं, फ्रोजन रहते हैं, जमे हुए रहते हैं बर्फ से। Second question, name the areas fall in frozen continent. Frozen continent area में आने वाले, अ, एरियाज के नाम लिखने हैं आपने, ठीक है। तो इसका आंसर देख लीजिए। Large parts of Canada, Canada का पार्ट्स आता है, Alaska, Scandinavia, coastal Greenland, Iceland and Siberia fall in this region. तो इस एरिया में आने वाले पार्ट्स हैं Canada, Alaska, Scandinavia, coastal Greenland, Iceland and Siberia fall in this region, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन देख लीजिए इसमें। थर्ड क्वेश्चन है what do you mean by ice cap. Ice cap से आप क्या समझते हैं? तो देखिए, the northern parts remain covered with a thick layer of ice is called the ice cap. जो नदर्न पार्ट्स होते हैं वो किससे कवर रहते हैं? एक मोटी सी लेयर होती है आइस की, उससे कवर रहते हैं और वही क्या कहलाता है? आइस कैप, ठीक है। फोर्थ है name the animals that are found in Greenland. Greenland में पाए जाने वाले जानवरों के नाम लिखने हैं। तो हम पहला लिखेंगे reindeer, comma the polar bear, comma the musk ox, comma seal and wolf, ठीक है। तो ये जो जानवर हैं ये ग्रीनलैंड में पाए जाते हैं। तो यही 4 क्वेश्चंस मैं आपको करवा रही हूँ, इनको ही आपने लर्न करना है। और मंडे से आपके सेकेंड यूनिट टेस्ट स्टार्ट हो रहे हैं। जितने भी आपके सब्जेक्ट्स हैं सब में आप रिवीजन करना स्टार्ट कर दीजिए। जो भी आपका यूनिट टेस्ट का सिलेबस है सेकेंड यूनिट टेस्ट का, उसको आप लर्न करिए।
एग्ज़ाम में जितना आपको दिया जाएगा, जितना आपको आएगा आपने उतना करना है, चीटिंग आपने नहीं करनी है, राइटिंग पे आपने ध्यान देना है। और सेम आपने जैसे हाफ ईयरली एग्ज़ाम में किया था उसी पैटर्न से आपने काम करके स्कूल गेट के बॉक्स में आपने कॉपीज़ को ड्रॉप कर देना है। टाइमिंग, टाइमिंग आपको बता देंगे, ठीक है। तो फ़िलहाल आप जितना भी रिवीजन है आपका करने के लिए उसको आप करना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक। All the best.